ट्राइल के लिए अन्मती दी गई है इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और ये ऐसे मौके पे दिया गया है कि उससे हर किसी को ये समझने आ रहा है पहली बार मुकदमा में चार सीट तब हुआ जब हम चुनाव लगने वाले थे और अभी फिर से जो है बिहार का क्रासी के खिलाब विष्णाषवा में रेजलिशन पास किया है तो असानी से इस बात को समझा जा सकता है कि शुरूस से ही इस मामले में राजनितिक लाव परिण के लिए यह पूरा-का-पूरा मुकदमा आ रचा गया है राजनितिक लावद के लिए इसमें टालमटौल कि से कानून का दुरूपयोग किया जा रहा है किस तरीके से दिल्ली में दंगा भरकाने वाले जो लोग हैं उनके उपर एफायार करने की जब अनुमती दी कहा एक जज ने की आप एफायार कीजिए उनका रातो रात तवादला हो जाता है कैसे लसकरे त्रवा के आतंकियों के सा यके साथ पक्रे जाने वाले दिरंदर सिंग के उपर देश दुरू का मुकद्मा नहीं होता है, और कैसे करनाटका में इस्कूल के आठ साल और 10 साल और द्रवा के बच्चों के उपर fatto ya कर दिया जाता है, यह जरूरी हो गया है, कि देश के सामने दूद का दूद हुर पा कानून की परकिरिया ये कहती है कि किसी भी मामले में 90 दिन के भीतर चार्ट सीट दायर होना चाहिए आप सब जानते हैं इसमें कई महीने लगाये गए कई महीनों के बाद जो है कई साल लगाये गए हैं परमिशन देने के लिए और टाइमिंग पर सवाल उठना सभाविक है ये चार्ट सीट तब फाइल हुआ जब हम लोग सभा चुनाव सभा है अब उसकी उससे ठीक पहले इस मुकंणमा को चलाने की अनुमती दी गई है और आप सब जानते हैं कि दिल्ली पुलिस जो है वो केंदर सरकार के अधीन है और ग्री मंतरी जो है वो अमित साह है और अमित साह के बेटा को बीसी सीचाई का सिक्रेटरी बनाया गया है और हमारे जो घर के बच्चे हैं जो लड़के हैं उनको जो है डंडा पत्थर उनके आथ में थमा करके उनको जो है दंगाई बनाने की कोशिश की जा रही है। यह सवाल जब हम घूम घूम करके बिहार के गाओं में लेके गए और उस जन दवाओ के चलते हैं बीजेपी को भी NPR और NRC के समर्थन में पर्पोजल पास करना पड़ा तो टाइमिंग पर सवाल उठना सवभाविक है हम अननिसेसरी जो है इप और बट नहीं करना चाहते हैं जन गनमन यातरी जन गनमन यातरी जहां पर बीजेपी की सरकार है बीजेपी भी उसमें है और NPR और NRC के खिलाफ रेजिलूशन पास किया गया है यह अपने आपमें देश में पहली पहली चीज ह्या है और उसके लिए हम लोग और हमारे जैसे लाकों लोगों की महनत है विपक्ष की भी उसमें भूमि का है आम кстати है जो लोग दिन राज धर sound is उनकी भी भूमिक का है मैं कोई अपना personal折ल को कितना राजनितिक दबाव है और कानून का किस तरीके से दुरुपयोग किया जाता है राजनितिक लाफ के लिए उसके लिए मैं आपको कुछ उदाहरन बता रहा है कि आप देखिए खपिल मिस्रा के उपर F.I.R. करने को कहा माननिया उचनेलने F.I.R. नहीं हुआ जजज साहब का तवासला हो गया देबिंदर सिंग पे जो है देशद्रो का मुकर्मा दर्ज नहीं हुआ है और आप देखिए कि स्कूल के 8 साल 10 साल के बच्चे ये देश को जानना बहुत जरूरी है कि देश के लोगों की जो देश भक्ती की भावना है उसका किस तरीके से राजनितिक लाव उठाने की कोशिश कर रही है ये सरकारे जो देश की जंदा को उनके बुनियादी सवालो को पूरा करने में शक्षम नहीं है अपनी वासफलता को छुपाने के लिए एक फरजी बहस फरजी मुकदमा फरजी बातावरन तयार किया जाता है हम चाहते हैं कि फरजीवारा खतम हो इसलिए हम इस फैसले का स्वागत कर रहे हैं और ये जो मुकदमा चलाने के इनमती दि कि नहीं इस मामले में को इस इंटर्वीन नहीं कर सकते हैं तो कम से कम ये तो होगा ना कि वहां सबूत रखे जाएंगे बहस होगी और सबूत पर बात होगी कोई भी मूँ उठागर के किसी को भी देश्द्रोई नहीं बोल देगा और हम जानते हैं कि हमने नारा नहीं लग कि बाप का कहा हुआ बेटा नहीं महनता है मेरे कहने से जो है देश चलेगा और और अभी तक अभी तक कोन न–भ पोस्ट लोग हैं हर मामले में यह नकाव कहां से आ जाता है जय इन्यू में नकाव करके लोग खोस्तम में हमला कर देते है उस्टल की तोर खोर करते हैं प्रेसिदेंट का सर खोर देते हैं हम जब जनगनमन यात्रा निकाल रहे तो नकाब पहिंग करके पत्थर वाजी कर रहे थे गोड से जिल्लावाद लगा रहे थे ये लोग इनकी नजरों में जो है देशद्रोई नहीं है और जो लोग रोटी और कोट और जेल इन चीजों से घबरा करके हम हक की लडाई नहीं छोड़ेंगे हम हक की लडाई जारी नहीं है